हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको Fabiano Caruana versus Viswanathan Anand ji के बीच में जो TATA Steel Chess में एट राउंड की गेम खेली गई वो दिखाने वाला हूँ, जहाँ पे फेबी के वाइट पीसेस थे और उन्होंने गेम की शुरुआत जो है वो d4 से की एंड now Anand ji ने खेला knight F six and now C four E six. और दोस्तों ये क्लियर कट इंडिकेशन है निम्जो इंडियन डिफेंस का। सो अगर वाइट जो है यहाँ पे नाइट सी थ्री खेलता है then bishop to B four Nimzo Indian defence, but Fabi ने जो है वो नाइट टू एफ थ्री खेला and this is sort of anti Nimzo setup, जहाँ पे अब Anand जी ने जो है डी फाइव खेला and now knight C three. So अब जो है गेम क्वींस गैम्बिट डिक्लाइन में ट्रांसपोज हो चुकी है, जहाँ पे Anand जी ने बिशप टू बी फोर खेला and now C captures on D five, E captures on D five. So दोस्तों यहाँ पे जो है पोन स्ट्रक्चर ऑलरेडी डिसाइड हो चुका है, जहाँ पे वाइट का नॉर्मल प्लान है कि वो जो है माइनॉरिटी अटैक के लिए जाता है, अपने जो है दो पोन ये एडवांस करता है, ब्लैक के दो पोन के सामने एक्सचेंज करता है यहाँ पे, एंड लास्ट में जो है ब्लैक का एक पोन जो है वो सी फाइल पे रह जाता है और वो वीक पोन जो है काफ़ी वीक होता है जिसको वाइट टारगेट करता है। बट दूसरी ओर ये इसी पोन स्ट्रक्चर की वजह से ब्लैक को जो है हाफ ओपन ई फाइल मिली है, जिसकी वजह से उसको जो है वो किंग साइड अटैक का चांस मिलता है। इस पोजीशन में फेबी ने जो है बिशप टू एफ फोर खेला और यहाँ पे दोस्तों सी सिक्स और बाद में जो है कैसल, ये काफ़ी जो है नॉर्मल प्लान है। बट Anand जी जो है इस पर्टिकुलर गेम में जो है वो पीस एक्टिविटी के लिए गए। उन्होंने यहाँ पे पहले कैसल खेला एंड आफ्टर ई थ्री उन्होंने जो है बिशप टू एफ फाइव खेला and now just simply queen to B three and now knight to C six. दोस्तों डी फाइव पॉन जो है इसकी वजह से थोड़ा वीक हो जाता है, क्योंकि ऐसे आप जो है नाइट सी सिक्स की जगह पे सी सिक्स खेलते हो राइट, तो वहाँ पे जो है आपकी पॉन चेन वो रिलेटिवली अच्छी रहती है और आपका सेंटर जो है वो उतना वीक नहीं रहता है। बट यहाँ पे Anand जी जो है ये जानबूझ के खेल रहे हैं क्योंकि ये उनकी फर्स्ट ऑफ ऑल प्रिपरेशन है और दूसरा वो जो है पीसीस के साथ खेलना ज़्यादा प्रीफर कर रहे हैं। And now bishop to G five and already Fabi जो है वो डी फाइव को टारगेट करने लगे हैं and now A five and now bishop captures F six, queen captures F six. और इस पोजीशन में दोस्तों अगर वाइट जो है वो पॉन विन करने की ट्राई करता है देन एक्चुअली जो है गेम उसके हाथ में से स्लोली स्लोली निकल सकती है, क्योंकि यहाँ पे ब्लैक जो है वो इवन पीस सेक्रीफाइस के लिए भी जा सकता है, like rook F two D eight and after queen to C four B five, queen captures B five and now knight captures on D four. So idea ये है दोस्तों कि यहाँ पे किसी भी तरह से जो है वो किंग सेंटर में है तो उसके अगेंस्ट लाइन ओपन की जाए, और नॉर्मली जो है ई फाइल या तो डी फाइल अगर ओपन हो जाती है तब आपको जो है काफ़ी अच्छा अटैक मिलता है। And after knight captures on D four simply जो है वो सी फाइव। सो अब क्या थ्रेट है, bishop captures on C three की थ्रेट है अगर नाइट जो है एफ थ्री पे मूव होती है। So knight E two and now जो है queen to D six. So यहाँ पे दोस्तों एक ही मूव में जो है वो चेकमेट की थ्रेट है और रुक टू डी वन जो है वो भी पॉसिबल नहीं है आ, क्योंकि वहाँ पे queen captures on D one जो है वो मेट हो जाएगी। सो एफ थ्री जैसा कुछ खेलना पड़ेगा जिसमें वाइट का किंग जो है वो काफ़ी वीक रहेगा। सो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लाइन है, बट फिर भी जो है क्वीन कैप्चर्स डी फाइव के लिए नहीं गए, queen captures on F six के बाद यहाँ पे उन्होंने जो है ए थ्री खेला। सो ये दोस्तों सजेस्ट करता है कि दोनों की जो है होम प्रिपरेशन कितनी अच्छी है।
And now A four queen पे अटैक है and now queen captures on D five, bishop captures on C three check, B captures on C three and now knight to F five. So basically ये नाइट जो है वो डी थ्री स्क्वायर पे जा रही है। And now queen to E five, queen exchange offer किए बट Anand जी ने खेला क्वीन सी सिक्स। सो यहाँ पे थ्रेट है queen captures on C three and जो है रुक विन करने की। सो सी फोर, और इस पोजीशन में of course knight capture C four जो है पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि हमारा बिशप ऑन एफ फाइव जो है वो हैंगिंग है। सो Anand जी ने जो है यहाँ पे खेला knight to B three. So दोस्तों नाइट जो है काफ़ी अच्छी पोजीशन पे ऑलरेडी आ चुकी है, राइट। और अब देखिए तो ये रुक के पास जो है कोई इतने अच्छे ज़्यादा स्क्वायर नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर आप रुक जो है उसको डी वन पे ले जाते हो देन सिंपली जो है bishop to just C two और वहाँ पे जो है वो वाइट का एक्सचेंज चला जाएगा। सो नाइट बी थ्री के बाद एक्चुअली इसी पोजीशन में फेबी ने डिसाइड किया कि वो जो है अब एक्सचेंज दे देंगे। सो उन्होंने खेला queen captures on F five and now knight captures on A one. So exchange देने के पीछे का लॉजिक क्या है दोस्तों? लॉजिक है फर्स्ट ऑफ ऑल आपका बिशप टू डी थ्री जो है अब इस टेम्पो निकल रहा है एंड देन आपका कैसल हो सकता है। नाइट ऑन ए वन जो है वो लिटिल बिट मिसप्लेस है एंड आपके पास जो है एक्सचेंज के बदले में एक पॉन भी है, राइट। सो इसलिए डिसीजन जो है वो क्वाइट लॉजिकल है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आगे सब कुछ जो है वो फेबी ने कैलकुलेट करके दिया है, right. Bishop to D three, queen capture H seven की थ्रेट है and now G six, queen to F four, and now knight to B three, knight की पोजीशन जो है इंप्रूव की, and now castling short, queen to D six. और ऑफकोर्स अब जो है Anand जी के पास मटेरियल एडवांटेज है तो वो यहाँ पे जो है क्वीन एक्सचेंजेस करना चाहते हैं, but now queen to H six और अब वाइट की थ्रेट है knight to G five and H seven पे mate. So queen to F six, ताकि अगर नाइट जी फाइव आती भी है then queen G seven possible हो। And now C five, B six, C captures on B six, C captures on B six and now knight to E five and rook F to C eight. So दोस्तों यहाँ पे आइडिया ये है कि आप जो है रुक को एक्सचेंज कर लो एंड स्लोली स्लोली जितने पीस एक्सचेंज करते जाओगे उतना ही जो है आपका एक्सचेंज का जो मटेरियल एडवांटेज है वो बोलता जाएगा। And now F four, rook to C one and now rook captures on C one, knight captures on C one and bishop to C four. So यहाँ पे एफ सेवन पे थ्रेट है, so rook to A seven and now knight to G four and now queen to D six and queen to G five. और दोस्तों अब यहाँ पे थ्रेट है नाइट टू एफ सिक्स की, जो कि काफ़ी जो है uh, बड़ी थ्रेट है। से आप यहाँ पे जो है ध्यान नहीं रखते और खेलते हो like rook to E seven, right, but then knight to F six check और किंग जी सेवन के बाद जो है knight to even H five check and after king F eight यहाँ पे जो है queen H six check possible है and even after king E eight आप जो है एफ फाइव करके ब्रेक लेने की ट्राई कर सकते हो और साथ साथ जो है ई थ्री पॉन को सपोर्ट भी दे रहे हो। यहाँ पे नाइट को मारना इम्पॉसिबल है क्योंकि क्वीन जो है वो अंडर अटैक है। तो इस तरह से वाइट को जो है यहाँ पे कुछ अटैक मिल रहा था। बट एनीवेज गेम में क्या हुआ कि क्वीन टू जी फाइव के बाद सिंपली जो है क्वीन टू ई सेवन खेला and now queen to B five King to G seven and now F five और अब थ्रेट है दोस्तों एफ सिक्स की। सो Anand जी ने खुद जो है वो एफ सिक्स खेला and after queen to D five यहाँ पे एफ ए बी की थ्रेट है queen to G eight checkmate की। So queen to F eight and now F capture G six, H capture G six and E four. So यहाँ पे देखिए अगर इस बोर्ड में से क्वीन निकल जाती है देन ब्लैक की पोजीशन जो है वो काफ़ी अच्छी हो जाती है। बट जब तक क्वीन है यहाँ पे जो है वो एक्चुअली वाइट के पास अटैकिंग पॉसिबिलिटीज़ जो है वो काफ़ी अच्छी है। And now queen to C eight, knight पे अटैक है एंड सो एच थ्री नाइट को सपोर्ट दिया and now rook to D seven जो है क्वीन पे अटैक किया है and now queen to E six. और अब दोस्तों यहाँ पे जो है रुक कैप्चर्स डी फोर नहीं खेला जाता क्योंकि रुक जो है वो पिन है। Now queen to D eight, so D four पे जो है वो अटैक है, साथ साथ एफ सिक्स जो है उसको भी सेव किया। और यहाँ पे दोस्तों knight captures on F six इतना अच्छा नहीं है। अगर आप ये सोच रहे हो कि queen captures F six then queen captures on D seven और वाइट को जो एक्शन भी वापस मिल जाएगा, वाइट को कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे रुक ई सेवन जो है वो काफ़ी डेंजरस है क्योंकि अब क्या हो रहा है कि अगर आपको इस नाइट का प्रोटेक्शन करना है तो आपको जो है सेम लाइन में कहीं पे जाना पड़ेगा, like queen to C six, but जिस केस में queen captures D four with check आ रहा है और बाद में जो है नाइट जा रही है, राइट। सो रुक ई सेवन के बाद क्वीन टू डी फाइव खेलना पड़ता है क्योंकि अब king captures F six possible नहीं, अदरवाइज आपकी क्वीन जा रही है और queen captures on D five के बाद नाइट कैप्चर्स डी फाइव और इस तरह से वाइट जो है वो पीस तो सेव कर सकता है, but then rook captures on E four, knight captures on B six and now rook captures on simply D four. और यहाँ पे आप देख रहे हो कि ब्लैक की पोजीशन जो है ऑलरेडी काफ़ी अच्छी हो चुकी है। क्वीन जैसे ही बोर्ड से निकलती है दोस्तों यहाँ पे रुक जो है अपना पावर दिखाना शुरू कर देगा। एंड नाउ गेम में चलते हैं जहाँ पे क्वीन टू डी एट के बाद फेबी ने जो है वो knight captures on F six नहीं खेला, उन्होंने खेला E five, but now F five and after queen to F six check, जबकि वहाँ पे जो है वो कंप्यूटर सजेस्ट कर रहा है कि नाइट टू एफ सिक्स जो है वो खेलना चाहिए जहाँ पे रुक ए सेवन पॉसिबल है। और ये जो है दोस्तों टोटली न्यू गेम हो जाती है जहाँ पे गेम जो है तीनों रिजल्ट के लिए ओपन है। बट हमारी गेम में जो है वो फेबी ने क्वीन एफ सिक्स खेला and after queen captures on F six, E captures on F six and king to H seven जो है खेला गया। और अब जो है कंप्यूटर ऑलरेडी कह रहा है कि यहाँ पे Anand जी जो है वो कम्प्लीटली विनिंग है। और ई कैप्चर्स ऑन एफ सिक्स के बाद आप जो है डेफिनेटली किंग एफ एट के लिए नहीं जा सकते, अदरवाइज वाइट तुरंत ही विन हो जाए with knight to E five. उनका आइडिया है नाइट कैप्चर जी सिक्स जो कि अनस्टॉपेबल है, आई मीन उसको स्टॉप करना नामुमकिन है और white is winning, right. So E captures on F six के बाद king to H seven and now knight to E five, rook पे अटैक है, but now rook to D six and now F seven क्योंकि डी सिक्स पे अटैक था and now king to G seven. So basically अब देखिए यहाँ पे जो है एफ एट स्क्वायर यानी कि क्वीन स्क्वायर ऑलरेडी किंग से गार्ड है, दैट मीन्स रुक जो है वो सिंपली उधर अब फ्री हो चुका है and rook captures on D four की जो है ऑलरेडी थ्रेट है। सो नाइट टू एफ थ्री जो है वो एक्चुअली फेबी ने खेला and now knight to B three, just knight की पोजीशन इंप्रूव की और डी फोर पे जो है वो एक और अटैक बनाया and now knight to G five. So यहाँ पे दोस्तों knight captures on D four जो है वो पॉसिबल है, जहाँ पे वाइट जो है वो नाइट टू एच सेवन जा सकता है। और हम जो है अब अपना एक्शन दे देंगे with rook to D eight, जहाँ पे से क्वीन बनती है, but then rook captures, knight captures, king captures. और इस पोजीशन में भी जो है वो ब्लैक को जीतने के चांस ज़्यादा है, ब्लैक के पास एक एक्स्ट्रा जो है वो पॉन है। बट दोस्तों यहाँ पे जो है एक्शन देने की कोई ज़रूरत नहीं है। सो इसलिए नाइट टू जी फाइव के बाद Anand जी ने खेला नाइट टू डी टू, जो है बिशप पे अटैक है, and now bishop to E six and now rook to D eight, क्योंकि देखिए यहाँ पे थ्रेट ये है बिशप ई सिक्स के बाद कि ब्लैक जो है वो नाइट टू एच सेवन खेलना चाहता है। And now rook to D eight and after king to F two, Anand ji ने जो है वो किंग टू एफ सिक्स खेला, जबकि वहाँ पे दोस्तों स्टॉकफिश सजेस्ट कर रहा है कि नाइट टू बी थ्री जो है वो काफ़ी पावरफुल मूव है, आ, क्योंकि अब जो है वो knight captures D four unstoppable है, से king E three then simply जो है वो knight captures on D four, और अभी जो है अगर आप पोन को प्रमोट करते हो देन किंग उसको कैप्चर कर सकता है, राइट। सो वो कोई वो कोई थ्रेट ही नहीं है। बट एनीवेज गेम में चलते हैं, जहाँ पे किंग एफ टू के बाद एक्चुअली Anand जी ने जो है वो किंग टू एफ सिक्स खेला एंड नाउ यहाँ पे जो है नाइट पे अटैक है एंड अब ब्लैक ने खेला बिशप टू डी सेवन, जबकि दोस्तों किंग एफ सिक्स के बाद से इसी पोजीशन में आप जो है पॉन प्रमोशन इंटू क्वीन खेलते हो, सो आपका आइडिया है नाइट टू एच सेवन करके जो है वो बाद में रुक को विन करना, बट वो इतना अच्छा नहीं है क्योंकि simply rook captures F eight and after knight H seven simply king captures on F six and after knight captures on F eight, यहाँ पे देखिए king to F seven, knight पे अटैक, नाइट डी सेवन और अब knight to c four. So यहाँ पे जैसे कि मैंने एरो करके प्लान दिखा है, प्लान है बी फाइव खेलना and knight captures on simply A three, और ये अनस्टॉपेबल प्लान है। और वैसे भी दोस्तों knight and pawn end game जो होती है वो king and on king and pawn end game के काफ़ी करीब होती है, मतलब वहाँ पे जो है विनिंग पॉसिबिलिटीज़ काफ़ी बढ़ जाती है, जबकि rook end game, opposite colour bishop end game and queen end game में जो है वो ड्रॉ की पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा होती है, इवन दो आपके पास जो है एक या दो पॉन है फिर भी, राइट। बट एनीवेज गेम में जो है uh, वो uh, Anand जी के किंग एफ सिक्स के बाद यहाँ पे फेबी ने जो है पॉन प्रमोशन नहीं किया, यहाँ पे उन्होंने खेला bishop to D seven. So of course अब रुक कैप्चर्स बिशप जो है वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि पॉन प्रमोशन टू क्वीन हो रहा है। So now knight to E four check दिया गया और जैसे जैसे पीस एक्सचेंज होते जाएंगे दोस्तों यहाँ पे जो है वो ब्लैक की विनिंग होने की पॉसिबिलिटीज़ उतनी ही बढ़ती जाएंगी। And now knight captures on E four, F captures on E four and bishop to E eight जो है गेम में खेला गया। सो अब जो है किंग टू ई सेवन, जबकि बिशप टू ई एट के बाद uh, जो है वो स्टॉकफिश सजेस्ट कर रहा है कि किंग जी सेवन जो है वो स्टिल विनिंग है, क्योंकि से अब king E three but then rook to C eight and after bishop captures on A four simply rook to C three check, king captures on E four and now king captures on F seven. और अब पोजीशन जो है दोस्तों वो यहाँ पे अब ब्लैक की विनिंग है क्योंकि आप जो है रुक कैप्चर्स ऑन ए थ्री को स्टॉप नहीं कर सकते और बाद में मोस्ट प्रोबेबली इस पॉन के सामने जो है आपको अपना बिशप वहाँ पे देना पड़ेगा एंड देन ब्लैक जो है आराम से गेम विन कर सकता है। बट बिशप टू ई एट के बाद गेम में खेला गया King to E seven and now king to E three. और अब देखिए अगर हम सेम प्लान खेलते हैं like rook to C eight and after king captures on E four से रुक टू सी थ्री। सो अब क्या हो रहा है दोस्तों कि वाइट जो है यहाँ पे D five and D six का प्लान खेल सकता है, क्योंकि डी सिक्स में जो है उसको टेम्पो मिल रहा है। और यही डिफरेंस है दोस्तों king G seven and king E seven में। अगर किंग जी सेवन होता तो ये टेम्पो जो है वो एक्चुअली वाइट को मिलता नहीं, राइट। बट एनीवेज गेम में चलते हैं जहाँ पे Anand जी ने किंग ई सेवन खेला and now king E three and now rook C eight की बजाय Anand जी ने खेला रुक टू बी एट। और अभी भी देखिए वाइट को संभल के खेलना है, क्योंकि king captures on E four then B five on the spot जो है वो ब्लैक के लिए विन हो जाएगी, क्योंकि नेक्स्ट मूव दोस्तों हमारी आ रही है सिंपली बी फोर और A captures B four then simply pawn to A three और वहाँ पे ब्लैक जो है कम्प्लीटली विनिंग है। सो रुक टू बी एट के बाद bishop captures on A four जो है वो फेबी ने खेला। और यहाँ पे Anand जी चाहे दोस्तों तो king captures on F seven खेल सकते हैं और ये पावरफुल पॉन जो है यहाँ पे जा सकता है और उसके बाद जो है उनको हारने का तो कोई डर ही नहीं है। बट गेम में क्या हुआ कि वो शायद यहाँ पे विन के लिए सोच रहे थे, तो उन्होंने पहले बी फाइव खेला and now bishop to B three, ये पॉन तो सेव हो गया but now rook to eight. So basically उनका प्लान ये है दोस्तों कि रुक कैप्चर्स ऑन ए थ्री और बाद में जो है अपना बी फाइव का पॉन जो है आगे पुश करना और वहाँ पे जो है विन के लिए ट्राई करना। But now king captures on E four, rook captures on A three, bishop पे अटैक है, now bishop to E six and now rook to A one. जबकि उसी पोजीशन में दोस्तों ब्लैक के लिए बेस्ट ये है कि रुक टू ए सिक्स खेले, जहाँ पे से डी फाइव आता है, देन ब्लैक जो है अपना पॉन पुश करके काफ़ी अच्छा काउंटर प्ले क्रिएट कर रहा है, क्योंकि से किंग टू अगर आप यहाँ पे जो है डी फोर खेलते हो देन सिंपली जो है rook captures on E six, pawn captures and बाद में ये पॉन जो है वो क्वीन हो रहा है। सो से जो है बी फोर के बाद आप जो है किंग को डी थ्री पे ले जाते हो, but then B three king C three and now rook to B six. और यहाँ पे हम देख रहे हैं दोस्तों कि ऑलरेडी जो है वो ब्लैक का प्ले काफ़ी अच्छा हो चुका है, वाइट को किंग बी टू ही खेलना पड़ेगा एंड ब्लैक जो है इजीली इस गेम को होल्ड कर सकता है। बट गेम में चलते हैं जहाँ पर बिशप टू ई सिक्स के बाद इस पोजीशन में Anand जी ने जो है वो रुक टू ए वन खेला and now D five. So यहाँ पे दोस्तों फेबी की थ्रेट है simply king to E five and pawn to D six जो कि काफ़ी डेडली है। एंड नाउ यहाँ पे Anand जी ने जो है रुक टू डी वन खेला, जबकि वहाँ पे इंजन सजेस्ट कर रहे हैं कि रुक टू एफ वन जो है वो खेला जा सकता है। बट दोस्तों इवन रुक एफ वन खेले और वहाँ पे भी जो है किंग ई फाइव वो क्वाइट विनिंग है वाइट के लिए, क्योंकि रुक ई वन चेक देन आप जो है किंग डी फोर खेल सकते हो and after rook F one back यहाँ पे जो है किंग सी फाइव और एक बार ये पॉन चला गया, बाद में वाइट जो है स्लोली स्लोली प्रोग्रेस कर सकता है। बट एनीवाइज डी फाइव के बाद गेम में Anand जी ने रुक टू डी वन खेला and now king E five. So उनकी थ्रेट है simply pawn to D six and now rook to जैसे F one, but now D six check and after king F eight king to D five Rook to F six and now D seven. और ये पोजीशन जो है दोस्तों ऑलरेडी जो है ब्लैक के हाथ से निकल चुकी है और white is winning. Now king E seven और यहाँ पे देखिए फेबी ने जो है काफ़ी लाजवाब मूव खेली king to C six. So with check जो है वो अपने बिशप का सेक्रीफाइस कर रहे हैं, बट ये पावरफुल पॉन की वजह से दोस्तों यहाँ पे वाइट की विन पक्की है। आ, से आप जो है रुक कैप्चर्स ऑन ई सिक्स खेलते हो, बट then जो है वो king to C seven possible है। और अब जो है पॉन प्रमोशन इंटू क्वीन की थ्रेट है। सो यहाँ पे से जो है आप किंग कैप्चर्स एफ सेवन खेलते हो, देन नई क्वीन बन रही है, रुक डी सिक्स खेलते हो, देन जो है सिंपली एफ एट पे क्वीन बनेगी and after king captures F eight king captures on D six, white is completely winning. So king to जो है सी सिक्स के बाद एक्चुअली Anand जी ने खेला rook F two and now king captures on B five and after rook B two check, king to C six, rook to B eight, but now king to C seven. और इस पोजीशन में जो है एक्चुअली Anand जी ने रेजिग्नेशन दे दिया, क्योंकि जो है यहाँ पर वाइट के लिए सीधा साधा प्लान है कि वो अपने अब जो है वो दूसरे पॉइंट एडवांस करना शुरू करेंगे, I mean to say H four, then जो है जी फोर एंड वहाँ पे एक और पास पॉन निकलेगा, राइट। दूसरी ओर ये दोनों पास पॉन की वजह से ब्लैक के रूम को रुक को जो है वो लास्ट रैंक पे ही रहना पड़ेगा और ये किंग जो है कभी भी बिशप को कैप्चर नहीं कर पाएगा। सो ब्लैक के लिए जो है मूव यहाँ पे ऑलमोस्ट फिनिश हो चुकी है और जैसे ही थर्ड पास पॉन दोस्तों निकल जाएगा वहाँ पे वाइट के लिए ये जो गेम है वो इजी विन में कन्वर्ट हो सकती है। सो इसीलिए किंग सी सेवन के बाद इस पोजीशन में जो है वो Viswanathan Anand जी ने रेजिग्नेशन दे दिया। सो दोस्तों कैसी लगी आपको ये गेम? ऑलमोस्ट जो है Anand जी की विनिंग पोजीशन थी, बट उन्होंने जो है वो वाइट की किंग की एक्टिविटी को नज़रअंदाज किया, जिसकी वजह से जो है वो गेम उनके हाथ में से चली गई। सो आई होप मेरा वीडियो जो है आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।